स्टूडेंट कंसेप्ट एंड सॉल्यूशन में आपका वेलकम है। टुडे इस वीडियो में हम लोग Coordinate geometry का एक्सरसाइज 7.2 को सॉल्व करेंगे। इसके प्रीवियस वीडियो में हमने एक्सरसाइज 7.1 का सारे क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं। ये क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले आपको कुछ ए, आपका फार्मूला फार्मूला याद रखना होगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि section formula क्या होता है। तो section formula जैसे सपोज that टू पॉइंट है, एक पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट दिया हुआ एक्स वन वाई वन और एक पॉइंट बी है जिसका कोऑर्डिनेट दिया हुआ एक्स टू वाई टू, ठीक है। ये दोनों कोऑर्डिनेट से है, मीन्स दोनों पॉइंट से एक लाइन सेगमेंट बना। तो section formula में यही कहता है कि कोई एक पॉइंट पॉइंट होता है जो क्या करता है, ये लाइन सेगमेंट जो बना उसको क्या करता है, सेक्ट कर देता है, मीन्स टू पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। वह पार्ट्स आपका इक्वल भी हो सकता है चाहे या अनइक्वल रेशियो में भी डिवाइड करेगा। तो सपोज मान लें कि कोई अगर पॉइंट पी है, ये पॉइंट पी जो है ये लाइन सेगमेंट ए बी को पॉइंट पी पे पी जो है क्या करता है, बाइसेक्ट करता है। तो इसमें जब हम section formula लगाएंगे तो मीन्स section formula के थ्रू हमें क्या कहता है कि कोऑर्डिनेट निकालिए जो पॉइंट पी बाइसेक्ट कर रहा है, मीन्स इंटरसेक्ट कर रहा है जो लाइन सेगमेंट को ए बी, उसका कोऑर्डिनेट निकालिए, मीन्स इसका एक्स वैल्यू और वाई वैल्यू निकालना है। तो हमें क्या करना है, section formula में ये यूज करना है। section formula में, और ये आप बता दूं कि पॉइंट पी जो है वो इंटरनली से क्या कर रहा है, बाई इंटरनली इंटरसेक्ट कर रहा है। और हायर क्लास में जाएंगे तो आपको क्या होगा, ये एक्सटर्नली भी बाइसेक्ट इंटरसेक्ट करता है। तो यहाँ से पी पॉइंट का हम एक्स और वाई कोऑर्डिनेट निकालेंगे तो यहाँ हो जाएगा। हाँ, और एक और बात यहाँ ध्यान देना है, ये पॉइंट पी जो है रेशियो किस रेशियो, एम और एन के रेशियो में काटता है। मीन्स इधर क्या है, ए पी आपका कितना दिए, मीन्स दे रहा है A P equal to M है, और इधर से क्या हो गया, P B equal to क्या है, एन है। तो इस तरह आपको एक्स कोऑर्डिनेट जब निकालेंगे तो इधर एम है तो एम को एक्स टू के साथ गुना कर देंगे तो एम एक्स टू प्लस और एन क्या हो गया, X one, N X one by M plus N, ठीक है। यह पॉइंट पी का एक्स वैल्यू देगा। सिमिलरली जब हम एक्स वैल्यू निकालें, इसमें वाई निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, एम किसके साथ इंटू करेगा, वाई टू के साथ, तो M Y two plus N क्या हो गया, वाई वन बाई इधर सम कर देंगे रेशियो को एम प्लस एन, ठीक है। यही फार्मूला आपको यूज करना है। और इसी में एक स्पेशल केस होता है, स्पेशल केस क्या है, सपोज डेट कि यह जो है ये पॉइंट पी है, लाइन सेगमेंट को बाइसेक्ट करता है, मतलब इक्वली करता है, तो इसके जो M equal to means M equal to N हो जाएगा। डेट इज जब इसको रेशियो की बात करते हैं एम एन एन का रेशियो क्या होता है, वन इज टू वन हो जाएगा। तो ये फार्मूला को जब आप सिंप्लीफाइड करेंगे तो हमें पता है, हमें ध्यान रखें, और इसको हम मिड पॉइंट भी कहेंगे, तो यहाँ पी किस रूप में काम करेगा, मिड पॉइंट के रूप में करेगा। तो मिड पॉइंट का कोऑर्डिनेट जब हम निकालेंगे तो आपका सिंपल हो जाएगा X one plus X two by two comma Y one plus Y two by two, ठीक है। ये कब, जब पॉइंट पी इक्वली क्या करता है, इंटरसेक्ट करता हो, मीन्स ए पी जितना होगा उतना पी भी होगा, तो उस केस में पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट जो होगा मिड पॉइंट का फार्मूला लगाकर या simple X one plus X two by two means X one plus X two by two कर देंगे और Y one Y one plus Y two by two करके लगा देंगे, ठीक है। तो ये दोनों फार्मूला आपको पूरा एक्सरसाइज में यूज होगा। आइए क्वेश्चन में क्या था, क्या है, find the coordinates of the point which divides the join minus one seven and four minus three in the ratio. देखिए दो पॉइंट आपका दे दिया है, एक पॉइंट का कोऑर्डिनेट माइनस वन सेवन है और दूसरा पॉइंट का कोऑर्डिनेट फोर माइनस थ्री है। तो देखिए एक ए और बी इस तरह ले लेंगे, सपोज लेट कर लेते हैं कि लेट क्या है, लेट ए पॉइंट क्या है, ए पॉइंट आपका माइनस वन और सेवन है, ठीक है। बी कितना हो जाएगा, बी हम मान लेते हैं फोर माइनस थ्री है। अब हमें कह रहे हैं कि वो find the coordinates of the point, तो मान लेते हैं कि पॉइंट कौन है, पी है। तो आप इसी तरह एक लाइन सेगमेंट के थ्रू आप इस तरह एक रफली स्केच बनाएंगे, ए है और ये मेरा बी है, और मान लेते हैं कि ये मेरा क्या है, पॉइंट पी है, तो ये पॉइंट पी गया। तो देखिए यहाँ पर रेशियो किस रेशियो में कर रहा है, टू इज टू थ्री, तो यहाँ पर ये भी लिख देंगे कि एम, एम और एम इज टू एन है ना, एम इज टू एन कितना है, two is to three, means M का वैल्यू इधर लेते हैं, यहाँ पे एम इज इक्वल टू कितना हो गया टू, और एन इज इक्वल टू कितना लेना है, थ्री लेना है। ओके, अब कुछ नहीं करना है, आपको फार्मूला section formula है उस पर लगा दीजिए। तो यहाँ लिखेंगे let coordinates of point P which divides the line, divides the लाइन, लाइन सेगमेंट, ये लाइन सेगमेंट जो डिवाइड करता है वो पॉइंट पी है, उसका कोऑर्डिनेट हम लोग क्या मान लेते हैं, एक्स और वाई, ठीक है। तो क्या है, एक्स वाई हो गया उसका कोऑर्डिनेट। तो यहाँ लिखेंगे नाउ section formula से, तो एक्स इजकल टू क्या हो जाएगा, एक्स इजकल टू आप लगा दिए फार्मूला, देखिए M X two N X one. तो यहाँ देखिए सपोज यहाँ पर सबसे पहले ये फार्मूला है, तो देखिए यहाँ पे ये क्या हो गया, ए आपका हो गया यहाँ पे ई एक्स वन मान लेंगे और ये क्या वाई वन। तो उसी तरह ये क्या हो जाएगा, यह एक्स टू हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा वाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो हम फार्मूला पर जब रखेंगे तो क्या है एम एक्स टू, तो एम का value two into X two कितना, देखिए एक्स टू का वैल्यू फोर है, ठीक है, प्लस एन कितना है थ्री इंटू कितना हो गया minus one by two, okay, और कितना हो जाएगा प्लस थ्री, एम का वैल्यू टू है और एन का वैल्यू थ्री, तो टू प्लस थ्री हो गया। चलिए इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू फोर जा एट और थ्री में से माइनस वन इंटू करेगा, देखिए इंटू पहले करना है तो माइनस थ्री बाई नीचे क्या हो गया जोड़ देंगे तो फाइव, तो कितना हो गया एक्स का वैल्यू यहाँ से आपका फाइव बाई फाइव कट के कितना आ गया वन, ठीक है। अब फिर निकालेंगे नाउ एक्स वाई निकालिए, वाई उसी तरह, वाई क्या होगा एम, तो एम के लिए टू है, M Y two, M Y two, Y two कितना आपका है माइनस थ्री, ऐसे कर देंगे, प्लस एन कितना है थ्री और कितना है वाई वन है सेवन लिख दिए, और एम प्लस एन में टू प्लस थ्री सोल्व करेंगे तो देखिए टू में से टू में माइनस थ्री से इंटू करेंगे तो माइनस सिक्स हो जाएगा, और माइनस सिक्स प्लस कितना हो गया थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन बाई फाइव। अब देखिए ये प्लस में माइनस में तो घट जाएगा, तो कितना फिफ्टीन, फिफ्टीन बाई फाइव, एक कट के कितना थ्री आ गया। तो इस तरह एक्स और वाई आपको आ गया। तो कोऑर्डिनेट ऑफ द पॉइंट तो क्या बोलेंगे, हेंस डाई लिख देंगे, hence coordinates of point, point हम जो पी माने हैं तो सिंपल कितना हो गया कोऑर्डिनेट्स पॉइंट है, ये पहले एक्स वैल्यू लिख देंगे, एक्स वैल्यू कितना वन और थ्री, ये आपका क्या आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the coordinates of the points of trisection of the line segment joining four minus one and minus two minus three. ठीक है, यहाँ पर कहता है कि उस पॉइंट्स का कोऑर्डिनेट निकालिए जो इस पॉइंट से जो लाइन सेगमेंट बना है वो ट्राइसेक्ट करता है। तो ट्राइसेक्ट करने के लिए तो हम क्या करें, सपोज that कि मेरा ये दो, ये दो पॉइंट से जो गिवन पॉइंट से एक लाइन सेगमेंट बन गया, ठीक है। तो ये सपोज that a point है और बी है, तो ये लाइन सेगमेंट मीन्स यहाँ पे ये देखिए ये कोऑर्डिनेट है, इस कोऑर्डिनेट से ये दोनों कोऑर्डिनेट से एक लाइन सेगमेंट ये भी बना। तो इसमें कहता है कि ट्राइसेक्ट, ट्राइसेक्ट मतलब कहना इक्वली पार्ट में थ्री इक्वल पार्ट में डिवाइड होना। तो इसके अंदर में कितने पॉइंट आ जाएंगे, इसके अंदर में वन और टू, टू पॉइंट आ जाएंगे। तो इसको मान लेते हैं पी और क्यू। देखिए एक पार्ट, दो पार्ट और थ्री पार्ट, थ्री पार्ट में हो गया, तो ये ट्राइसेक्ट कर गया, ठीक है। तो यही यहाँ पी का कोऑर्डिनेट और क्यू का कोऑर्डिनेट आपको निकालना है, ठीक है। और यहाँ दिया हुआ है सभी टोटल क्या होता है, ट्राई ट्राइसेक्ट मतलब इक्वली होता है रेशियो में, तो हमें ए भी वन हो जाएगा, ए भी वन हो जाएगा और ए भी one, means A P और पी क्यू और क्यू बी, है ना, A P ratio P Q ratio Q B, है ना, ये तीनों का जो ratio one is to one is to one होगा, ये ट्राइसेक्ट हो रहा है। और यही क्वेश्चन में अगर बाइसेक्ट कहता है तो आपका दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाता। चलिए तो हम यहाँ पर कुछ नहीं करते, यहाँ पर लेट कर लेते हैं। ए का कोऑर्डिनेट ऑलरेडी दिया हुआ आपका, मान लेते हैं ए का कोऑर्डिनेट फोर और माइनस वन है, ठीक है। ए का कोऑर्डिनेट कितना दिया, फोर और माइनस वन हो गया। बी का कोऑर्डिनेट कितना है, बी का कोऑर्डिनेट माइनस टू माइनस थ्री, और ये बी का कोऑर्डिनेट आपका दिया माइनस टू माइनस थ्री दिया हुआ है। सबसे पहले बात करते हैं हम पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट निकालते हैं। तो जब हम पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट देखेंगे तो मेरा ये पॉइंट ए और बी से जब कंपेयर करेंगे तो उस केस में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर पॉइंट पी है और यहाँ पर पॉइंट ए है, तो इधर कितना रेशियो हो गया, वन हो गया। और इधर क्या हो गया, देखिए पी इसमें कोई भी पॉइंट नहीं लेना है, तो इधर आपका कितना रेशियो हो गया, इधर हो गया आपका टू। तो इस तरह के पॉइंट बी आ गया, ठीक है। तो यहाँ हम समझते हैं कि एम के, एम के रूप में वन काम कर रहा है और एन के रूप में टू का काम कर रहा है। तो अब हम पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट निकालेंगे, तो लिखेंगे coordinates of point, point P equal to, है ना, पहले एक्स लिखते फिर वाई, तो क्या फॉर्मूला होता है एम एक्स टू। तो एम का यहाँ पर मान लीजिए इस केस में एम का काम कौन कर रहा है, वन, और एन का काम कर रहा है टू कर रहा है, तो एम एक्स टू, तो एम मतलब वन इंटू एक्स टू का काम, देखिए एक्स टू का काम यहाँ पर क्या है माइनस टू, तो माइनस टू लिख दिया, ठीक है, ये माइनस टू आपका हो गया। उसके बाद आपका प्लस एन, एन का वैल्यू कितना है two into x one, x one का फोर हो गया, टू इंटू फोर हो गया, बाई कितना हो गया एम प्लस एन, तो वन प्लस टू लिखेंगे कॉमा। उसी तरह वाई के जब फॉर्मूला लेंगे तो one into M Y two, Y two देखे तो कितना है माइनस थ्री है, plus two into N Y one minus one हो गया, और वाई कितना हो गया one plus two, M plus N कर दिए, ठीक है। ये आपका एक्स और वाई कोऑर्डिनेट पी पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट निकल रहा है, इसको सोल्व करिएगा तो क्या मिलेगा, वन में माइनस टू करेंगे तो minus two plus two four जा एट बाई थ्री कॉमा, इधर करेंगे तो माइनस थ्री और माइनस टू बाई थ्री, ठीक है। तो इस तरह हम देख रहे हैं एट में से टू गया तो सिक्स हो गया, और सिक्स हो जाएगा तो यहाँ सिक्स बाई थ्री कॉमा इधर कितना हो जाएगा माइनस फाइव बाई थ्री, ठीक है। तो फाइनली इसका कोऑर्डिनेट की बात करेंगे तो कितना आ रहा है आपका थ्री टू दा सिक्स, तो two comma minus five by three, ठीक है फ्रेंड्स, ये समझ गए आप। डायरेक्ट हमारा हेंस पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट क्या हो गया, ये आपका आंसर आ गया। तो एक पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट निकल गया, फिर एक और निकलेंगे देख क्यू जैसे, जैसे हम क्यू का कोऑर्डिनेट निकालेंगे तो कैसे निकलेगा, तो उसी तरह लिखेंगे कोऑर्डिनेट्स ऑफ किसका, पॉइंट क्यू, ठीक है। अब पॉइंट क्यू का कोऑर्डिनेट निकालेंगे तो देख लीजिए यहाँ पर समझिए, फिर उसी तरह अगर जब हम क्यू पॉइंट का जब निकालेंगे तो मेरा ए है और यहाँ देखिए इधर कितना पार्ट आ जाएगा, इधर वन वन कितना टू, तो इधर टू पार्ट हो गया और ये क्यू हो गया, और यहाँ पर ऑलरेडी क्या आपका बी हो गया, और इधर कितना रेशियो हो गया टू, तो टू इज टू वन, तो एम का वैल्यू कितना टू लेंगे इसमें और एन का वैल्यू कितना वन लेंगे, ठीक है, समझ गए। चलिए फार्मूला पर लिखिए तो एम क्या होता है एम एक्स टू, तो एम के value two into x two वही माइनस टू है प्लस, ठीक है, एन, एन का value one into x one कितना है फोर, तो वाई कितना लिखेंगे टू प्लस वन, ओके। उसी तरह वाई कोऑर्डिनेट जब लिखेंगे तो two into M Y two, Y two का वैल्यू कितना है माइनस थ्री प्लस एन का value one into Y one का वैल्यू माइनस वन है, वाई आप क्या कर लेंगे टू प्लस वन, ठीक है। चलिए इसको सोल्व करेंगे तो टू और माइनस टू पहले इंटू कर लेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पर माइनस फोर, और ये कितना हो गया one into four plus four हो गया बाई थ्री हो गया, ठीक है, कॉमा इसको करेंगे तो माइनस सिक्स हो गया और इधर करेंगे तो माइनस टू हो गया, बाई कितना हो गया थ्री, ये माइनस टू, थ्री टू जा सिक्स हो गया और माइनस वन हो गया, minus sorry minus one minus करेंगे तो माइनस वन ही रहेगा।
वन में वन से करें तो माइनस वन हो जाएगा। तो इस तरह आप माइनस फोर में फोर घटेगा तो क्या मिलेगा हीरो, जीरो। तो जीरो बाई थ्री कॉमा इधर कितना हो गया माइनस सेवन बाई थ्री, ठीक है। तो फाइनली आपको कह सकते हैं कि पॉइंट क्यू का कोऑर्डिनेट कितना हो गया, जीरो और minus seven by three, minus seven three, ऐसे बोल सकते हैं। Hence coordinates of points are कितना कितना हो गया, पहला लिख रहे हैं टू और minus five by three and क्या बोलेंगे zero minus seven by three, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये आप लोग को समझ में आ रहा होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है to conduct sport day activities in your rectangular shaped school. यह रेक्टेंगुलर शेप में दिया हुआ है। Ground A B C D, A B C D ground है, लाइन से हैवी ड्रॉन विद एक चौक से लाइन ड्रॉ किया गया है। इस chalk powder at a distance one metre each, एक एक मीटर पर डिस्टेंस पर चौक लाइन ड्रॉ किया गया है। और देख रहे हैं कि एडी के अलोंग कह रहा है कि hundred flowers pot have been placed distance of one metre, एक एक मीटर के डिस्टेंस पे हंड्रेड फ्लावर्स पॉट्स रखा गया है अलोंग एडी का। तो शो एंड द फिगर, एक निहारिका लड़की है जो runs one by fourth of the distance AD, इस एडी का वन फोर्थ डिस्टेंस ये सेकेंड रो में देख रहे हैं कि सेकेंड लाइन में ड्रॉ कर रहा है। तो आप पोस्ट ए ग्रीन फ्लैग, एक ग्रीन फ्लैग लेके पोस्ट कर रहा है। और उसी तो उसी क्या है, Preet runs one by one by fourth, ये क्या हो रहा है, ये लाइंस नंबर कितना है, एट नंबर लाइंस में रेड जाके रेड फ्लैग क्या करती है, पोस्ट करती है, ठीक है। तो कहता है कि what is the distance between both the flags, तो इसके और ये, ये दोनों फ्लैग्स के बीच में डिस्टेंस निकालने के लिए कह रहा है। तो सबसे पहले हम ये पता करेंगे कि ये दोनों, ये जो जिस पॉइंट पे है फ्लैग पोस्ट कर रही है उसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, ठीक है। तो कुछ नहीं है, आपको क्या करें, देखिए आपको इस पॉइंट को आप समझिए। तो वन देखिए निहारिका क्या one by fourth distance AD के अलोंग करती है, एडी के अलोंग, तो ये टोटल एडी कितना हंड्रेड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मान लेते कि निहारिका एन पॉइंट, इसको एन पॉइंट से ले लेते, निहारिका का कोऑर्डिनेट क्या होगा, तो निहारिका कोऑर्डिनेट देखिए वन बाई फोर्थ डिस्टेंस। तो सबसे पहले हम कि किस किस लाइन में है, टू लाइन में है, तो इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा टू, ठीक है। और आपका क्या वाई कोऑर्डिनेट, ये देखिए वाई कोऑर्डिनेट मांगे तो क्या वन बाई फोर्थ है, तो वन बाई फोर्थ टोटल देखिए यहाँ से कितना डिस्टेंस है, ये हंड्रेड है, तो उसका हंड्रेड का आप हंड्रेड का हंड्रेड का वन बाई फोर्थ निकालेंगे तो कितना पच्चीस हो जाएगा, तो इसलिए इसका कोऑर्डिनेट क्या है टू और ट्वेंटी फाइव हो गया। कितना हो गया टू और ट्वेंटी फाइव नियर का। उसके बाद सेकंड यह है, एक मान लेते हैं ये दोनों के फ्लैग के बीच में और क्या है, यहाँ पे एक और किया जा रही है, वो ये जा रही है प्रीत है, Preet runs one by fourth है। तो समझ लीजिए पॉइंट कौन सा है, पी है। तो ये पॉइंट पी आपका हो गया। तो पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट जब हम बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो देखिए ये सबसे पहले किस लाइन में है, सबसे पहले एट लाइन में है, तो यहाँ पे आपका एक्स का वैल्यू कितना हो गया, एट हो गया, और चल रही है कितना वन बाई फिफ्थ, तो वन बाई फिफ्थ कितना मतलब, तो सौ का वन बाई फिफ्थ निकालें तो कट कितना हो गया ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी हो गया। ठीक है, तो इस तरह अब हमारा सिंपल क्वेश्चन हो गया, एन और पी दो पॉइंट्स आपका दिया हुआ है। कहता क्या है क्वेश्चन में कि ए आपका निहार क्या क्या है, ये, ये आपका यहाँ पे ग्रीन फ्लैग है ना, यहाँ पे आपका क्या हो रहा है ग्रीन फ्लैग्स को पोस्ट कर रही है, और यहाँ पर क्या है रेड फ्लैग्स को, रेड फ्लैग्स को पोस्ट कर रही है। ठीक है, तो कह रहा है कि दोनों फ्लैग्स के बीच में डिस्टेंस निकालना है, तो दोनों फ्लैग्स के बीच में डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, तो ये जो एक्सरसाइज फर्स्ट एक्सरसाइज बनाए थे उस फार्मूला से आपको यूज करना है। तो आपको लिख देना है simple distance between both flags. ठीक है, दोनों झंडा के बीच में डिस्टेंस क्या, डिस्टेंस फार्मूला में क्या बताए थे, रूट अंडर क्या लिखे थे बताइए, आपको याद है कि x, x two minus x one या x one minus x two दोनों कोई फार्मूला लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक्स टू का काम कौन कर रहा है, एक्स टू का ये कर लीजिए और इसको वाई टू ले लीजिए और इसको क्या ले लीजिए एक्स वन और इसको क्या ले वाई वन ले लीजिए। तो इस तरह आपका क्या लिखेंगे eight minus two, eight minus two का whole square plus twenty minus twenty minus कितना ट्वेंटी फाइव का होल स्क्वायर। चलो फ्रेंड्स अब इसको सोल्व कर दो, सिंपल है, एट में से टू जाएगा हीरो तो कितना बचेगा सिक्स में, एट में से टू गया तो सिक्स का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी में से ट्वेंटी फाइव का तो माइनस फाइव। साइन को हमेशा ध्यान देना, साइन अगर गलत हो गया तो सारा कैलकुलेशन गलत हो जाएगा। तो रूट अंडर कितना सिक्स का स्क्वायर कितना थर्टी सिक्स प्लस, देखिए माइनस फाइव को बताया है बहुत बार कि माइनस का स्क्वायर करें तो प्लस में ही आएगा और पाँच का स्क्वायर करो तो पच्चीस हो जाएगा। इस तरह छः पाँच वन और थ्री पॉइंट दो क्या सिक्सटी वन हो जाएगा, रूट अंडर सिक्सटी वन ये यूनिट्स आ गया। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट, ये दोनों के बीच में, दोनों झंडा के बीच में डिस्टेंस कितना है रूट अंडर सिक्सटी वन, बस इतना ही छोड़ देंगे, रूट निकालने की जरूरत नहीं है। तो ये पहला आपका आंसर आ गया। ठीक है, सेकेंड नंबर क्या कह रहा है उसी में कि व्हाट इज द डिस्टेंस निकल गया, if Reshmi has to posted below flag, दोनों के बीच में, दोनों के बीच में क्या हो रहा है, दोनों के बीच में मिड पॉइंट में एक रेशमी आ जा रही है, कौन आ रेशमी। ठीक है, तो आपको देखो जब दोनों के बीच बीच आ रहा है तो ये क्या हो गया, एक मिड पॉइंट हो गया। तो आज सिंस क्या हो गया, आप बोल सकते हैं कि R is the mid point, क्या हो गया मिड पॉइंट।
तो आर मेरा मिड पॉइंट हो गया ऑफ किसका, एन और एन पी का, एन पी का मिड पॉइंट हो गया। तो ये बीचे बीच है ना, ये बीचे बीच दोनों फ्लैग्स क्या हो रहा है, ये कौन, ए आकर रेशमी पोस्ट कर रही है ब्लू फ्लैग बीच में, एग्जैक्टली हाफ में देखिए लिखा हुआ हाफ में तो मिडिल में, between the line segment join the two flags where should she post her flag. तो इसका पॉइंट बताना है कि कहाँ पे वो फ्लैग को पोस्ट कर रही है, मीन्स कोऑर्डिनेट निकालना है आर का। तो आर मिड पॉइंट है तो बाबू बताओ कोऑर्डिनेट ऑफ मिड पॉइंट क्या हो जाएगा, तो सिंपल लिखेंगे coordinates of R equal to उसी फार्मूला, तो हम मिड पॉइंट का फार्मूला, ये आर मिड पॉइंट हो रहा है तो बस एक्स वन और एक्स टू को जोड़ दो, तो two plus eight by two कर दो और ट्वेंटी फाइव और कितना ट्वेंटी को जोड़ दो, टू से डिवाइड कर दो तो कितना हो गया हीरो, तो ये सिंपल हो गया एट टू कितना ten, ten by two comma forty five by two, that is इसको और लिख के सिंप्लीफाई करेंगे तो फाइव से कट गया तो फाइव कॉमा कितना हो गया, इसको काट सकते हैं या छोड़ सकते हैं, या twenty two point five, twenty two point five, ठीक है। तो ये हो गया मीन्स रेशमी ये जिस पॉइंट पे जाके पोस्ट करेगी ब्लू फ्लैग को, वो पॉइंट का कोऑर्डिनेट five twenty two point five हो गया। दैट इज यह लाइन नंबर फाइव में और इसके बीच में है ना कहीं पे ट्वेंटी टू पॉइंट टू है, उसके ट्वेंटी टू पॉइंट वाई पे वहाँ पे जाके वो पोस्ट करेगी। तो हाई ये क्वेश्चन समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, क्वेश्चन है find the ratio in which the line segment joining the points minus three ten six minus eight is divided by minus one six. देखिए पहले क्वेश्चन में आपको कोऑर्डिनेट्स निकालने के लिए कहता था, अब आपको क्या है इस देखिए पहले क्वेश्चन में आपको क्या निकालने कहता था find the coordinates of the point, लेकिन इस क्वेश्चन में आपको क्या निकालने का रहा है, इस क्वेश्चन में आपका रेशियो निकालने का रहा है। तो रेशियो जब भी निकालने के लिए कहेगा तो आपको means M, M is to N का रेशियो निकालना है, M, M is to N का वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो हम कैसे करें, आपको पॉइंट ऑलरेडी दिया हुआ है तो उस पॉइंट को हम लोग क्या करते हैं लिख लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है। तो और लाइन जो है लाइन सेगमेंट जो है पॉइंट्स देखिए माइनस थ्री और टेन है, ठीक है। तो आप क्या कर लीजिए लाइन सेगमेंट को आप कर लीजिए, यहाँ पर एक देखिए लाइन सेगमेंट है जिसका कोऑर्डिनेट दिया हुआ माइनस थ्री और टेन, ठीक है। ये line segment minus three ten दिया हुआ है और एक और पॉइंट कितना है सिक्स माइनस एट, कितना है सिक्स माइनस एट, ठीक है। और देखिए ये कहता है दोनों ये दोनों लाइन सेगमेंट जो बना है इस, इस पॉइंट से उस डिवाइड करने वाला पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है, माइनस वन सिक्स, ठीक है। और ये माइनस क्या मान सपोज है कि यह यह पॉइंट जो है यह माइनस वन और सिक्स, ठीक है, ये पॉइंट डिवाइड है क्या कर सेक्ट करता है, माइनस वन सिक्स है, ठीक है। इसको सपोज ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं, और पॉइंट पी क्या कर रहा है, इसको क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है। तो यही जो, जो जिस रेशियो में डिवाइड कर रहा है उसको निकालना है। तो यहाँ से आप लिख लीजिए let the required ratio, ratio be M is to N, ठीक है। एम और एस, एम एन मान लेते हैं कि यह M, M is to N के रेशियो में क्या कर रहा है, इसको divide point P A B को डिवाइड कर रहा है, मीन्स यह एम है और ये एन है। तो यही आपको निकालना है, एम इज टू एन का वैल्यू निकालना है, ठीक है। फाइंड द रेशियो क्वेश्चन में कह रहा था कि find the ratio, find the ratio निकालना है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को अब सोल्व कैसे करेंगे, तो यहाँ पे ऑलरेडी कोऑर्डिनेट दिया हुआ तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमें क्या करना है, पॉइंट पी का एक्स वैल्यू दिया हुआ है और पॉइंट पी का वाई वैल्यू दिया हुआ है, तो हम लिख सकते हैं कि x value of, x value of point P equal to क्या फार्मूला लगाते हैं, एम एक्स टू, तो एम एक्स टू, तो एम इंटू एक्स टू का वैल्यू सिक्स है plus N X one, N into minus three by कितना लिखेंगे, एम प्लस एन। किसी एक एक्स एक्स वैल्यू पर हम लेकर रहे हैं, तो अब देखिए X value of point P, point P का ऑलरेडी एक्स वैल्यू दिया हुआ था, आप पहले क्वेश्चन में निकालते थे, तो इसके जगह पे हम माइनस वन ऐसे लग दिया और देखिए यहाँ पर सिक्स एम कर दिए, सिक्स में एम कर सिक्स एम हो जाएगा और एन में माइनस थ्री करेंगे दोस्त तो माइनस थ्री एन होगा बाई एम प्लस एन, ठीक है। यहाँ तक तो समझ में आ रहा होगा आप लोग को। चलिए देखिए अब इसको एम प्लस एन इसको इंटू कर दीजिएगा, तो इधर से इंटू का दोनों टर्म इधर इंटू हो जाएगा, तो लिखाएगा minus N minus N minus M minus N equal to, और इधर क्या बच गया सिंपल, जैसे आप यहाँ पर वन रेशियो बोलते हैं माइनस वन बाई वन इस क्रॉस कर देते हैं, तो इधर बच गया six M minus three N, okay. चलिए अब एम को एक तरफ लेके आएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस एम ऑलरेडी पहले से इधर आएगा तो माइनस सिक्स एम हो गया इक्वल टू, ये देखिए माइनस थ्री एन पहले से है और ये जाएगा तो क्या प्लस में एन हो गया, डैट इज ए यहाँ से आप निकाल सकते हैं ए माइनस एम और माइनस सिक्स एम क्या हो जाएगा, तो minus M N M equal to यहाँ से कितना हो गया माइनस टू एन, तो यहाँ से माइनस माइनस कट गया और देखिए एम है और एन है तो एम एम इन्हें रहने दीजिए एन को इधर ला दीजिए तो एम एन हो गया इक्वल टू इधर गया टू पहले से टू बाई सेवन हो गया, that is a M is to N का रेशियो कितना टू इज टू सेवन, तो यही आपका आंसर आ गया। मीन्स यह पॉइंट जो दिया हुआ था इस लाइन सेगमेंट को टू और seven two is to seven के रेशियो में बाइसेक्ट करेगा, ठीक है। ये आप वाई वैल्यू पे भी निकाल सकते थे। तो अगर आपको रेशियो निकालने के लिए दिया रहा है और जिसका कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट दिया रहे, मीन्स जिसका वैल्यू दिया रहे उस पर खाली ओनली चलकर हम लोग निकाल लेंगे। वाई पे भी अगर ले सोल्व करते हैं इस तरह का y value of point P भी लिखते हैं तो आपका यही ratio two is to seven आता। तो आई होप ये क्वेश्चन समझ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन लेके आएंगे। आपका दिन शुभ है। प्लीज़ अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट जरूर करें। Thank you.